दिग्रस शहर में बुधवार की सुबह जुना पुल परिसर के धावंडा नदी में एक 24 वर्षीय युवक की तैरती हुई लाश मिलने से हड़कंप मच गया था। इस घटना का पता चलते ही दिग्रस पुलिस थाने के पुलिस कर्मचारी घटनास्थल पर पहुंचे और लाश की पानी से बरामद कर लाश को पोस्टमार्टम के लिए स्थानीय ग्रामीण अस्पताल रवाना किया। इस संदर्भ में मिली जानकारी के अनुसार मृतक सौरभ अरनी बाईपास परिसर के आम्बेडकर नगर निवासी है, जो कि रविवार से घर से लापता था। घर वालों ने इस बीच उसे खूब तलाश किया, लेकिन वह नहीं मिला। ऐसे में बुधवार को उसकी लाश मिलने से परिजनों के पैरों तले की जमीन खिसक गई। वहीं परिसर में शोक की लहर व्याप्त है। दिग्रस पुलिस ने मृतक सौरभ की मौत पानी में डूबने से हुई है, इस आशय का मामला दर्ज कर लिया है, जबकि सौरभ की मौत की असली वजह क्या है, इसका खुलासा अभी भी नहीं हुआ है। बहरहाल दिग्रस पुलिस थाने के पुलिस नाइक बाबरराव पवार, हेड कांस्टेबल सुभाष राठौर, प्रभारी थानेदार यशवंतराव बाविस्कर के मार्गदर्शन में उपरोक्त मामले की जांच कर रहे हैं। सरकारी अस्पताल के शव विच्छेदन कक्ष के सामने मृतक के परिजन, रिश्तेदार और परिसर के नागरिक बड़ी संख्या में लाश लेने के लिए एकत्रित हुए थे। दोपहर को लाश मिलने के बाद लाश पर अंतिम संस्कार किया गया। INBCN news के लिए जुबेर खान की रिपोर्ट।